हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का kinnauri knitting चैनल में। तो दोस्तों, मैं आज आप लोगों के लिए बहुत ही प्यारा सा यूनिक सा दो रंगों में स्वेटर का डिज़ाइन लेकर आई हूँ। तो ये स्वेटर का डिज़ाइन आप लोग लेडीज़ के लिए, बच्चों के लिए बना सकते हैं। तो ये हमारा डिज़ाइन बनेगा दो दो फंदों के मल्टीपल में, ठीक है। तो आपने, आपको जितनी भी ज़रूरत हो दो दो फंदों के मल्टीपल में आपने फंदे लगाने हैं। तो जैसे आपने बॉर्डर बनाया, जिस तरह का भी आपने बॉर्डर बनाया, तो बॉर्डर बनाने के बाद ही हमारे डिज़ाइन की पहली सिलाई सीधी साइड से शुरू होएगी, ठीक है। तो डिज़ाइन की पहली सिलाई सीधे तरफ से, बहुत ही मतलब नया, एकदम नया स्वेटर का डिज़ाइन है, तो ये डिज़ाइन आप ज़रूर ट्राई करें। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, अगर आप वीडियो को थोड़ा भी स्किप करेंगे तो आपको डिज़ाइन बिल्कुल भी समझ नहीं आएगा। तो अगर आप लोगों को मेरे बोलने का तरीका अच्छा लगता है, मेरी डिज़ाइन वाली वीडियो अच्छी लगती है, तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं डिज़ाइन की पहली सिलाई सीधी साइड से। पहला फंदा उतारा, जैसे आपने बॉर्डर बनाया, बॉर्डर बनाने के बाद ही हमारी डिज़ाइन की पहली सिलाई सीधी साइड से पहला फंदा उतारा, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब ये जो दो फंदे हैं, एक फंदा दो फंदा, अब ये दो फंदों के बीच से, यानी कि एक फंदे के बाद हमने, एक फंदे के बाद हमने बीच से इस तरह से, फंदे के अंदर नहीं लगाना है, इधर उधर फंदे के बीच से इस तरह से आपने सिलाई लगाना है। तो एक फंदा हमने यहाँ से निकालना है, एक फंदा निकाला, दूसरा हमने सिलाई पर इस तरह से रोल करके बनाया, तीसरा हमने फंदे से बनाना है इस तरह से। पूरी सिलाई पर यही दो फंदे हमने रिपीट करने हैं। ये देखिए, जैसे एक फंदा हमने उल्टा बनाया, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब ये दो फंदों के इधर उधर ये दो फंदों के बीच से, तो यानी कि पहला फंदे के पीछे से, पीछे से लगाना है इस तरह से सिलाई लगाएंगे। फिर एक फंदा हम यहाँ से निकालेंगे, दूसरा हम रोल करके बनाएंगे, तीसरा हम फंदे से बनाएंगे इस तरह से। तीन फंदे हो गए हमारे। धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, फिर से ये देखिए एक फंदे के बाद यहाँ से एक फंदा बनाया, दूसरा लपेटा, तीसरा फंदे से बनाया, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, फिर से एक फंदे के बाद हमने फंदे से नहीं लगाकर फंदे के पीछे से सीधा इस तरह से सिलाई लगाना है। एक फंदा यहाँ से बनाना है, दूसरा रोल किया, तीसरा हमने फंदे से बनाया, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा।
तो डिज़ाइन की पहली सिलाई आपके पास जितने भी फंदे हो इसी तरह से बनाकर कंप्लीट करेंगे। एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, पहले फंदे के पीछे से सिलाई लगाना है, पहला फंदा बनाया, दूसरा रोल किया, फिर तीसरा हमने फंदे से बनाना है, यानी कि तीन फंदा बनाना है, ठीक है। धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, फिर से एक फंदे के पीछे से सिलाई लगाएंगे, दूसरा फंदा सिलाई पर रोल करेंगे, तीसरा फंदे से बनाएंगे। तो इस तरह से पहली सिलाई आप पूरा इसी तरह से बनाकर कंप्लीट करेंगे। तो ये हमारी डिज़ाइन की, ये देखिए पहली सिलाई सीधी साइड से कंप्लीट हो गई। तो लास्ट में हमारा एक फंदा उल्टा, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा एच स्टिच का, ठीक है। तो ये हो गई पहली सिलाई कंप्लीट। अब डिज़ाइन की दूसरी सिलाई हमारे उल्टे तरफ से, पहला फंदा उतारा। अब जो एक फंदा हमने उल्टा बनाया है पूरी सिलाई में सीधे तरफ से, वो फंदा हमने उल्टे तरफ से उस फंदे को हमने सीधा बनाना है। उस वाले फंदे को जो एक फंदा हमने सीधे साइड से उल्टा बनाया है, उस फंदे को उल्टे साइड से एक फंदा को, पूरे फंदे को हमने जैसे पूरी सिलाई में हमारा एक एक फंदा उल्टा आया है, उस फंदे को सीधा बनाते हुए जाना है। जैसे एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, जो हमने तीन फंदे बनाए डिज़ाइन के, एक फंदे से हमने जो तीन फंदे बनाए वो तीन फंदे उल्टे बनेंगे, वो हमारे डिज़ाइन के फंदे हैं। तीन फंदा उल्टा। तो पूरी सिलाई पर हमारा यही रिपीट होगा। ये देखिए, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, तीन फंदा उल्टा, तीन वो फंदा जो हमने डिज़ाइन के एक के तीन फंदे बनाए थे, ठीक है। बाकी एक फंदा ध्यान देना, जो हमने ये देखिए सीधे साइड से उल्टा बनाया है, वही एक फंदा हमने उल्टे तरफ से सीधा बनाना है, इस तरह से। एक फंदा सीधा, तीन फंदा उल्टा बनाकर कंप्लीट करेंगे। तो इस तरह से आपके पास जितने भी फंदे हो इसी तरह से बनाकर कंप्लीट करेंगे। एक फंदा सीधा, तीन फंदा उल्टा बनाकर कंप्लीट करेंगे पूरे फंदे। ये हमारी डिज़ाइन की दूसरी सिलाई उल्टे तरफ से कंप्लीट हो गए। एक फंदा सीधा, तीन फंदा उल्टा बनाकर कंप्लीट किया। तो चलते हैं डिज़ाइन की चौथी सिलाई सीधी साइड से। तो चौथी सिलाई भी हम सेम वही बनाएंगे, जो हमारे डिज़ाइन के तीन फंदे हैं वो सीधे बनेंगे और एक फंदा उल्टा। ये देखिए, शुरू का एक फंदा उल्टा, शुरू का एक फंदा उल्टा। डिज़ाइन की तीसरी सिलाई सीधी साइड से, धागा पीछे, जो तीन फंदे हैं वो सीधे डिज़ाइन के, जो हमने एक से तीन फंदे बनाए थे वो हमारे डिज़ाइन के फंदे हैं, तीन फंदे। तीन फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक, दो, तीन फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ़, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, तीन फंदा सीधा। तो पूरी सिलाई, तीसरी सिलाई आपने यही रिपीट करना है डिज़ाइन की। तो ये देखिए इजीली पता चल रहा है अब ये हमारा तीन फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, तीन फंदा सीधा। तो जैसे जैसे आपको फंदे दिख रहे हैं सेम आप वैसे ही बनाते हुए जाइए। ये हमारी डिज़ाइन की है तीसरी सिलाई सीधे तरफ़ से। तो फिर से तीसरी सिलाई आप पूरे बनाकर कंप्लीट करेंगे। डिज़ाइन की हमारी तीसरी सिलाई कंप्लीट हो गई। तो चलते हैं डिज़ाइन की चौथी सिलाई में। तो चौथी सिलाई में हमारा डिज़ाइन का दूसरा कलर धागा यूज़ होगा। तो ध्यान से देखिए। तो जब भी आप दूसरा कलर धागा यूज़ करते हो तो जिससे आप बना रहे हो उस पर आप इस तरह से हल्का सा इसको बाँध दें, इस तरह से। ये देखिए बांधा, फिर ये इजीली आपका इधर आ जाएगा, ठीक है। तो डिज़ाइन की चौथी सिलाई, अब ध्यान दीजिए, डिज़ाइन की चौथी सिलाई, पहला फंदा उतारा। अब ये हमारा, ये देखिए पहला फंदा सीधा है, धागा पीछे करेंगे। ये देखिए पहला फंदा सीधा है, इसको हम सीधा बनाएँगे, धागा अपनी तरफ। जो हमने एक के तीन फंदे बनाए थे, अब उन तीन को हमने एक बनाना है। जो हमारे डिज़ाइन के तीन फंदे थे, वो तीन फंदों को हमने एक फंदा बनाना है, इस तरह से, ठीक है। धागा पीछे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, ये सीधा फंदा, ये देखिए इजीली पता चल रहा है सीधा फंदा। इस फंदे को हम सीधा ही बनाएँगे, धागा अपनी तरफ, फिर तीन फंदे का एक करेंगे। तो पूरी सिलाई हमने इसी तरह से रिपीट करने हैं पूरे फंदे। एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, डिज़ाइन की चौथी सिलाई उल्टे तरफ से दूसरा कलर धागा यूज़ कर रहे हैं और एक फंदा सीधा, तीन फंदे का एक बना रहे हैं, ठीक है। डिज़ाइन की चौथी सिलाई आप इसी तरह से पूरे फंदे बनाएँगे। धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, फिर तीन फंदों का एक करना है। तीन फंदे का एक, जो डिज़ाइन के तीन फंदे थे, जो हमने शुरू में एक के तीन करे थे, वही तीन फंदे का हम एक कर रहे हैं। तो इस तरह से डिज़ाइन की चौथी सिलाई बनाकर कंप्लीट करेंगे।
ये हमारी डिज़ाइन की चौथी सिलाई उल्टे तरफ से कंप्लीट हो गई। फिर से डिज़ाइन की हम पहली सिलाई सेम वही रिपीट करेंगे जैसे हमने किया था पहले, तो वही डिज़ाइन हमारा शुरू होगा। ये देखिए बहुत ही प्यारा सा और यूनिक सा स्वेटर का डिज़ाइन हमारा ये देखिए बनकर तैयार हो गया। तो देखिए पहला फंदा हमने उतारा, धागा अपनी तरफ, ये जो उल्टा फंदा है हमारा इसको उल्टा ही बनाना है, उल्टा बना दिया, फिर धागा पीछे। हमने शुरू में क्या किया था सेम वही, ये पहले फंदे के पीछे से इस तरह से फंदा लगाना है, एक फंदा बनाया, दूसरा रोल किया, फिर तीसरा फंदा बनाया, धागा अपनी तरफ। ये जो उल्टा फंदा है, एक उल्टा फंदा, ये उल्टा ही बनाना है, ठीक है। फिर पूरे फंदे सेम वही रिपीट करेंगे। ये जो हमारा डिज़ाइन बना हुआ है इसके पीछे से यहाँ से इस तरह से सिलाई लगाएंगे, एक फंदा बना दिया, दूसरा रोल किया, तीसरा बनाया, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, बीच से सिलाई लगाकर फंदा बनाया, दूसरा रोल किया, फिर तीसरा फंदा, धागा अपनी तरफ, एक फंदा, जो आपको एक फंदा उल्टा दिखेगा वो उल्टा ही बनाना है, फिर धागा पीछे, ये देखिए डिज़ाइन वाला फंदे के पीछे से सिलाई लगाकर एक फंदा बनाया, दूसरा रोल किया, तीसरा बनाया, सेम वही जो हमने पहली सिलाई पर बनाया था, आपका डिज़ाइन सेम वैसे ही बनेगा। तो इस तरह से फिर से डिज़ाइन की दूसरी सिलाई, सॉरी पहली सिलाई फिर से रिपीट करेंगे, आ, कलर धागा चेंज करेंगे और डिज़ाइन आपका सेम वही रिपीट होगा। तो पूरे फंदे कंप्लीट करेंगे सेम इसी तरह से, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, इस फंदे के पीछे से सिलाई लगाया, रोल किया, दूसरा फंदा बनाया, फिर तीसरा फंदे से बनाया। तो पूरे फंदे आप पहली सिलाई में इसी तरह बनाकर कंप्लीट करेंगे। ये हमारी फिर से डिज़ाइन की पहली सिलाई हो गई कंप्लीट। तो चलते हैं फिर से डिज़ाइन की दूसरी सिलाई उल्टे तरफ से। तो ये देखिए जब भी आप डिज़ाइन बना रहे होते हैं ये हमारा धागा, डिज़ाइन का धागा नीचे रह जाता है। इसको आप लोगों ने इस तरह से, ये जो हमारा बन रहा है, या तो इस तरह से करके ऊपर ले जाएं या फिर इसके नीचे से, बात एक ही है, इस तरह से घुमाकर, ठीक है, साथ ज़रूर लेकर जाएं इस तरह से, तो हमारा फंदा ऊपर आ जाएगा। तो फिर से डिज़ाइन की दूसरी सिलाई, पहला फंदा उतारा, जो सीधे तरफ से हमारा उल्टा फंदा बना है, अब तो हमारे को इजीली पता चल जाएगा, एक जो हमारा सीधा फंदा है, ये देखिए पूरा इजीली पता चल रहा है, एक सीधा फंदा, ये देखिए। तो इस सीधे फंदे को पहला हमारा सीधा फंदा, पहला सीधा फंदा धागा अपनी तरफ, तीन फंदा उल्टा। डिजाइन के फिर से तीन फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा। ये ध्यान देना है जो हमने सीधे तरफ से ये देखिए उल्टा है, बस उसी फंदे को हमने सीधा बनाना है। ये देखिए बिल्कुल इजीली पता चल रहा है ये हमारा सीधा फंदा, ठीक है। तो इस तरह से फिर से डिज़ाइन की दूसरी सिलाई कंप्लीट करेंगे। डिज़ाइन के तीन फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, तीन फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा। तो पूरे फंदे आप इसी तरह से बनाकर कंप्लीट करेंगे। डिज़ाइन की दूसरी सिलाई हमारी, डिज़ाइन की हमारी दूसरी सिलाई कंप्लीट हो गई। उल्टे तरफ से एक फंदा सीधा, तीन फंदा उल्टा बनाकर, लास्ट में एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा। तो चलते हैं डिज़ाइन की तीसरी सिलाई सीधी साइड से। तो सेम वही पहला फंदा उतारा, धागा अपनी तरफ, जो एक उल्टा फंदा है शुरू का उल्टा बनाएंगे, फिर जो डिज़ाइन के तीन फंदे हैं वो सीधे। ये देखिए एक दो तीन, तीन फंदा सीधा, एक दो तीन। तो पूरे फंदे अब हम यही रिपीट करेंगे। एक फंदा उल्टा, ये देखिए अब पूरा पता चल रहा है नीचे से ही हमारा उल्टा फंदा, एक फंदा उल्टा, डिज़ाइन के तीन फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, डिज़ाइन के तीन फंदे सीधे। तो इस तरह से आप डिज़ाइन की तीसरी सिलाई पूरे फंदे बनाकर कंप्लीट करेंगे। तो मैं हमेशा शुरू का ध्यान देना होता है, बाकी आपका उससे आगे सेम वही रिपीट होता है। तो ये हमारी डिज़ाइन की तीसरी सिलाई हो गई सीधे साइड से कंप्लीट। डिज़ाइन की चौथी सिलाई में क्या करेंगे हम, कलर धागा चेंज करेंगे। कलर धागा चेंज करेंगे, ये देखिए कलर धागा चेंज करेंगे। डिज़ाइन की चौथी सिलाई में कलर धागा चेंज करेंगे। पहला फंदा उतारा, धागा पीछे, सीधा फंदा सीधा, सीधा फंदा सीधा बनाया, फिर धागा अपनी तरफ, फिर ये तीन फंदों का एक करना है। चौथी सिलाई में कलर धागा चेंज करना है, इसका ध्यान रखना है। फिर सेम वही तीन फंदे का एक करना है, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, तीन फंदे का एक करना है।
धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, फिर तीन फंदा का एक करना है। धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, तीन फंदे का एक करना है। तो इस तरह से डिज़ाइन की चौथी सिलाई बनाकर कंप्लीट करेंगे। तो ये हमारी डिज़ाइन की चौथी सिलाई कंप्लीट हो गई उल्टे तरफ से। तो सिर्फ और सिर्फ चार सिलाई का डिज़ाइन है। ये देखिए हमारा डिज़ाइन का लुक इस तरह से बनकर आएगा। तो बहुत ही प्यारा और यूनिक सा sweater ka design है। तो ये डिज़ाइन आप ज़रूर ट्राई करें। तो ठीक है दोस्तों, बाय, thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो अगर आप लोगों को मेरे डिज़ाइन वाली वीडियो अच्छी लगती है, समझ आती है, तो मेरे चैनल को प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।